अब इससे पहले का Madam का सुपर बोरिंग व्लॉग तो आपने देख ही लिया था, उसमें कहने को कुछ नहीं था, दिखाने को कुछ नहीं था, करने को कुछ नहीं था। तुरंत ही Madam ने एक और डाल दिया। अब Madam के अंदर की जो ममता है, Madam के अंदर की जो ममता का जो शेफ़ है ना, वो जाग गया है और अब बच्चे के लिए फटाफट फटाफट दो रेसिपी बना दी, क्योंकि या तो हेयर ऑयल बेचेंगे भाई या फिर रेसिपी बनाएंगे, और Madam के पास बचा ही क्या है। हाँ, कुछ और भी ख़ास था उसमें, चलिए वो भी आपको बताते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। जनाब बच्चे को खिला रहे हैं, व्लॉग की शुरुआत होती है और उसमें कहते हैं अरे पाँच दिन में अपने खिलौने से बहुत प्यार हो गया है, क्योंकि पाँच दिन देखने को नहीं मिला था। वहाँ पे अंदर ड्रम बजा रहा था, यहाँ पे गाड़ी में खेल रहा है। गाड़ी तो आप चला रहे हो, बच्चा तो बैठा है, पहले भी बच्चा बैठा था और आज भी बैठा है। तो भाई बच्चे को जो कलर्स हैं वो बहुत ही अट्रैक्टिव लगते हैं। रेड कलर की गाड़ी है, बच्चा बैठ गया, पहले भी बैठा हुआ था, अब उसमें नया क्या खेलता हुआ नजर आया, हमें तो कुछ नजर आया नहीं। ओए बड़े मजे आ रहे हैं, एंजॉय कर रहा है तो कार की लाइफ, तुझे बड़े मजे आ रहे हैं। भाई उसको मजे कहाँ से आ रहे हैं, एक हल्की सी स्माइल दे रहा है बच्चा, बैठा है बेचारा बच्चा, पहले भी बैठा हुआ था, जब तुमने गाड़ी में बिठा दिया था उसको तब भी बिठा दिया, उसको बांध के और रख दिया दोनों तरफ से बेल्ट से, जबकि गाड़ी कोई ऐसे स्पीड में भी नहीं चल रही, खड़ी है गाड़ी, फिर भी तुम्हें ट्रस्ट नहीं है, जबकि पापा बराबर में बैठे हुए हैं, उसके बावजूद भी बच्चे को बांध रखा है। देखो पाँच दिन में ना ये अपने खिलौनों की वैल्यू करने लगा है। वहाँ नहीं मिले ना भाई, वहाँ पे भी खरीद लेते, Madam ने तो वहाँ से भी खरीद लिए और Madam ने दिखा भी दिए हैं। लेकिन ये नहीं ख्याल आया कि घर में कोई और बच्ची मेहमान आई हुई है, कुछ उसके मतलब का भी कुछ ले लेते, उसके लिए भी कुछ ले आते। जब बच्चा तीन महीने का था और तीन महीने का वो हो गया था तो पहचानना बंद कर दिया था, और उसके बाद जो है उसके मतलब उनका काम चलता रहा, प्रोजेक्ट चलता रहा, ये करता रहा। जनाब को बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला करने का, मतलब बच्चे के साथ टाइम स्पेंड करने का। तो इनको लगता था बच्चा मुझे पहचानेगा कि नहीं पहचानेगा, फिर वो, वो जनाब दिखला जा बंद हो गया। जब उसके बाद से लेकर अब तक इतनी अच्छी बॉन्डिंग नहीं बना पाए कि बच्चा जो है लपक के बाहर पापा के पास जाए और पापा के पास ही रुका रहे। नहीं तो मत पता है पापा बच्चे की बॉन्डिंग इतनी अच्छी हो जाती है कि वो एक बार को मम्मी के पास जाने के लिए मना कर देते हैं, लेकिन पापा के पास लपक कर जाते हैं। पता है क्यों? क्योंकि पापा लोग बाहर घुमाने ले जाते हैं, बाहर से चीज़ें दिला कर लेकर आते हैं, उनको घुमाना फिराना बच्चों को बहुत पसंद है। इवन जनाब के पास तो राइड भी है, बाइक भी है, और बुलेट है, बाइक है, क्या है वो, तो उस पर भी उसको राइड घुमाया जा सकता है। पर नहीं, जब बच्चा गोद में ही सेफ नहीं है, इनको लगता है कि वहाँ से गिर जाएगा। नहीं तो एक साल का बच्चा भाई साहब पापा लोगों के साथ बाइक पे बैठना कितना उनको पसंद होता है। जब मेरा बेटा एक साल का था ना, तो उसके पापा ऑफिस जाते थे, तो वो सवेरे ही उठ जाता था और उसको एक राउंड लगाना ही लगाना था आगे बैठ के, तो वो एक राउंड लगाते, फिर उसको लिटिल हार्ट दिलाकर छोड़ देते और उसके बाद फिर मेरे पास आ जाता था। और मैं गेट पे तब तक इंतज़ार करती थी, तब तक वो एक राउंड लगाकर उसको शॉप से लिटिल हार्ट दिलाते थे और मेरे पास छोड़ के तब बाय बाय करता था पापा को। मतलब उसका ये ब-, बन गया था, रूटीन था उसका डेली का। उसको सवेरे उठना था और पापा के साथ उसको एक राउंड लगाना था और उसके बाद उतरना था। ऐसे होते हैं बच्चे, और ये बॉन्डिंग ही नहीं बना पाए अपने बच्चे के साथ।
I hope बहुत सारे लोग मेरे साथ अग्री करेंगे जिनके बच्चों की पापा के साथ ऐसी बॉन्डिंग बन जाती है। जब पापा लोग काम पे या ऑफिस या कोई भी जॉब पे जाते हैं तो पहले एक राउंड लगाते हैं, चाहे फिर वो कितने भी अमीर का बच्चा हो, कितने भी गरीब का बच्चा हो, कितने भी मिडिल क्लास का बच्चा हो, लेकिन ये रूटीन एवरी घर का होता ही होता है। चाहे फिर वो कैसे भी बिलोंग से करते हो, चाहे फिर वो हायर सोसाइटी से बिलोंग करते हो या लोअर सोसाइटी से बिलोंग करते हो, चाहे किसी के पास साइकिल हो, चाहे किसी के पास बाइक हो, चाहे किसी के पास गाड़ी हो, ये होता है बच्चों की बॉन्डिंग अपने पापा के साथ। और ये मैं बात कर रही हूँ लड़कों की नहीं, लड़कियों का भी यही रहता है, क्योंकि जो छोटा बच्चा होता है ना, उसको ये लगता है कि अब पापा बाहर जा रहे हैं तो मुझे पापा के साथ जाना ही जाना है। और ये मैं नॉर्मल घरों की बात कर रही हूँ, और इनका तो भाई अजीब ही घर है। एक साल में तो बच्चे को हरियाली देखने को मिली है, एक साल में उसको ग्रीन पौधे, पेड़, पत्तियाँ, घास वो देखने को नहीं मिली है। नहीं तो ईंट पत्थर का घर, बढ़िया सोफे, बढ़िया पेंट हुआ हुआ, बस घर में ही बच्चे को ऐसे कैद करके रख रखा है ना, उसको अच्छी से जो अब मिलनी चाहिए ना उसको सारी चीज़ें, हवा, पानी, रोशनी, ग्रीनरी, कलर्स, वो कुछ भी बच्चे को नहीं देखने को मिल रहा है। और Madam आ गई है सामने और बड़ी खुश खुश, वही मरून कलर का जो एक सूट है जिसका दुपट्टा अक्सर वो हमेशा ओढ़ती रहती हैं, तो सूट हो गया है थोड़ा सा लूज़, क्योंकि Madam में वाकई फ़र्क तो आया है, जो कि मैंने पिछले कई पॉडकास्टों में बोला भी था कि डेफिनेटली अगर आप शिद्दत के साथ कुछ करेंगे तो उसका रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन अगर आप सिर्फ करने का नाटक करेंगे तो भाई रिजल्ट नहीं मिलने वाले। Madam कर रही हैं, रिजल्ट भी मिल रहा है। ये जो बिल्ली की आवाज़ आ रही है ना, हमने एक बिल्ली पाल रखी है जिसका नाम है परी, यानी कि मेरी बेटी है, मियाँव मियाँव कर रही है पीछे से आके, इग्नोर करें उसको, आगे बढ़ते हैं। कर रहे थे Madam की, Madam है बहुत ज़्यादा खुश और खुशी का ठिकाना ही नहीं है भाई। वो कमीज़ उठा उठा के अपनी दिखा रही हैं कि देखो कितना फ़र्क आया है, बहुत अच्छा लगता है जब सूट लूज़ हो जाते हैं। तो देखा जाए तो इनडायरेक्ट वे में भाभी ननद को शेड करती है और ननद भाभी को शेड करती है। आप पूछेंगे कैसे, तो देखो भाई वो इतने दिन वेट रिड्यूस करने पर लगी हुई है, लेकिन उसको रिजल्ट हाथ नहीं लग रहा है, जो कि उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है और ज़रूरी भी है। यह मरता क्या ना करता वाली बात आ गई है ना अब तो, क्योंकि भाई सबसे पहले अगर आप ये चीज़ पे जाते हैं ना, कंसीव करने के दौर पे रास्ते पे जाते हैं, तो सबसे पहले डॉक्टर यही कहता है कि आप पहले अपना वेट रिड्यूस करें। और भी कोई प्रॉब्लम होती है उसके लिए भी वेट रिड्यूस के लिए बोला जाता है। और इनको तो पीसीओडी, पीसीओएस प्रॉब्लम है। दूसरा अब नई पर प्रॉब्लम सामने आई है कि इनको डायबिटीज़ भी है। तो इन सारी चीज़ों के लिए कहते हैं, कहा जाता है हेल्दी लाइफस्टाइल की तरफ जाएं और वेट रिड्यूस करें। और वो तो उनका हो नहीं रहा, Madam का हो रहा है। तो भाई तुम अपने टिप्स जो है वो अपनी ननंद रानी को दे दो, इससे पहले भी तो आपने किया ना, लेकिन Madam ने सोच लिया होगा पहले करके कौन उन्होंने मुझे इनाम दे दिया है जो अब वो मुझे इनाम दे देगी। तो Madam चाहती हैं कि अब मैं देखो तुमसे ज़्यादा रेस में आगे निकल के दिखाऊंगी, और ये एक तरीके की होड़ लगी हुई है कि तुम पहले अपना वेट रिड्यूस करो या मैं पहले अपना वेट रिड्यूस करूं। तो ना Madam अपनी कोई भी सीक्रेट उनके साथ शेयर कर रही हैं और ना ही उनको कोई टिप्स दे रही हैं। और इधर Chalu अपी, Chalu अपी की गाड़ी ख़राब हो गई है, आपको सबको पता है, दस दिन बाद वो आने वाली है। तो छोटी मोटी चीज़ों के लिए, हर शॉप के लिए, हर ग्रॉसरी के लिए, शॉपिंग के लिए बाहर निकल रही है। तो वो ये शेड कर रही है कि घर में दो दो तीन तीन गाड़ियाँ होने के बावजूद भी भाई भाभी हमें गाड़ियाँ नहीं दे रही हैं।
और फनी आया था ना जब वहाँ से नमाज अदा करके या बाहर से आया था, वो पूरा का पूरा भीग गया था कि नहीं वो जो है भीग जाना मंजूर होगा, लेकिन वो गाड़ियाँ नहीं देंगे अपनी। गाड़ी के मामले तो मैं मैं तो अभी भी बोलूँगी कि जनाब का जो कुछ ज़्यादा ही ऑब्सेशन है, वो अपनी अच्छी वाली लग्जरियस गाड़ी में ना किसी को नहीं बिठाते, किसी को भी, सिर्फ और सिर्फ इजाज़त है तो बस अपनी अम्मी, अपने पापा और प्लस अपनी सास, बस। और उनके अलावा Madam जनाब के अलावा इन तीन पर्सन के अलावा कोई फोर्थ पर्सन अगर कोई भी बैठा है कोई भी, तो वो है जनाब टू पॉइंट ओ। अदरवाइज़ वो किसी को भी, जैसे मुदाह मंडली आई हुई है, कहीं जाना होगा, ना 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 ना, किसी को भी नहीं। इवन वो Chalu को भी बिठाना पसंद नहीं करते और फनी को भी बिठाना पसंद नहीं करते और ना ही उनको देना पसंद करते हैं अपनी गाड़ी। और इसीलिए वो बार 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 इस बात को मेंशन कर रही है हमारी गाड़ी ख़राब है और हम बारिश में भीग गए और हमें वहाँ पे जाना है और बा-, पहली बारिश है और ये है बाहर घूमने का मन है, ना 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 ना, लेकिन गाड़ी ना वो मांगेंगे और ना ही वो देंगे। बड़ी ही खुश हो हो के Madam बता रही हैं कि देखो अच्छा लगता है ना, अब टाइम है हमारे डिटॉक्स जूस पीने का। देखो मेरे सारे सूट लूज़ हो गए हैं और इस सूटों की मैंने फिटिंग नहीं करी क्योंकि गाइस आपको दिखाने थे और नीचे भी तो दिखाना था ना Chalu अपी को कि देखो मेरी कितने सूट लूज़ हो गए और मैंने एक ही महीने में अपना कितना वेट कम कर लिया है। और उसके बाद फिर आके बताती हैं कि हम अपना डिटॉक्स जूस पी लेते हैं और तब तक आप देखो मैंने स्टेशन पे कुछ कुछ क्लिपिंग जो है शूट की थी। और क्या शूट किया था, अपने बच्चे के लिए खिलौने ले रही हैं, चाय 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 चाय, मतलब चाय वाले का तो अपना काम है इसलिए वो बार बार चाय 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 आवाज़ लगाएगा, लेकिन Madam भी तीन चार बार चाय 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 बोल के फिर कहेंगी चाय पीनी है चाय पीनी है। ज़्यादा ही क्रिंजपना नहीं हो गया है। देखो दो साल बाद ट्रेन की ट्रेवलिंग कर रहे हैं और उसके बाद चाय चाय की आवाज़ आ जाए तो बस क्या ही बताएं। ओह फो हद है, मतलब ये क्लिपिंग दिखाने के लिए कह रही है जाके वो क्लिपिंग देख कर आओ। और फिर ट्रेन आ जाती है, ट्रेन में बैठ जाते हैं और ruhaan ने खूब इंजॉय किया, खूब इंजॉय किया, खूब इंजॉय किया और वो इंजॉय ही हमें नहीं दिखाई दिया। ruhaan ने खूब इंजॉय तो किया लेकिन हमें नहीं दिखाई दिया। और उसके बाद बैक टू वापस आ जाते हैं प्रेजेंट में, यानी कि जहाँ से वो कह रही थी ना जाकर देख कर आओ स्टेशन की शूटिंग करके आए हैं। हाँ जो दो चार खिलौने, तो ये भी सोच लेते कि इनके घर में भी जो है एक छोटी बच्ची आई हुई है कि दो चार खिलौने उसके लिए भी ले लेते हैं, उसकी पसंद के ले लेते हैं। पसंद भी नहीं हो तो कम से कम बच्चे के हिसाब से कोई भी खिलौने ले लेते हैं कि चलो भाई बाहर गए थे, हमने ध्यान में रखा कि वहाँ एक बच्ची आई हुई है कि चलो भाई उसके लिए एक टॉय ले लेते हैं। जब जनाब लेने के लिए गए थे ना तब भी नहीं लेकर आए, और Madam ने लिया तब भी नहीं लेकर आए। क्या Madam में कोई ममता नाम की चीज़ है? क्या उनको ये समझ में नहीं आया कि कोई और, या फिर वो अभी तक भी उसी के जो बच्ची का जो मामा है, मामा ने जो कुछ भी किया है उसी का बदला जो है वो माँ से और भांजी से लिया जा रहा है, यानी कि क्रेजी कज़न की सिस्टर और क्रेजी कज़न की भांजी से लिया जा रहा है। और पता नहीं कैसी वो लड़की है भाई, ज़बरदस्ती की यहाँ पे रुकी हुई है इतने दिन के लिए। कौन इतने दिन मेहमान बनकर रुकता है? और जब ये गई थी तो जब साथ में नहीं जा सकती थी कि चलो भाई अब छुट्टियाँ पूरी हो गई है चले बाकी की छुट्टियाँ अपने घर में बिताए। लड़कियों को अपने मैके जाना चाहिए, ना कि तुम जो है अपनी फूफी के घर जाकर बैठ जाओ इतने दिन के लिए, जबकि वहाँ रहने को जगह नहीं, आपको सही तरीके से ट्रीट नहीं किया जा रहा है। फिर प्लस आपस में तुम्हारी बन नहीं रही है, मतलब तुम्हारे पापा की और भाई की तो बनती नहीं है, आने जाने ख़त्म है, और मतलब कि नाम भर की मोहब्बत नहीं रही है, कॉलिंग पे बातें करनी बंद है, लेकिन नहीं तुम जा रही हो वहाँ पर गमीना करने के लिए। गमीना बोले तो मतलब बहुत दिन तक के लिए रहने जाने के लिए खुशी खुशी में जो जाते हैं। और उसके बाद दिखाती हैं भाग भाग के जो है नानी वो खिला रही हैं उनको, और नानी के साथ वो बहुत ही खुश होता है। ये बात तो है भाई फैक्ट, सच में तो वो नानी के साथ जितना खुश होता है इतना अपने मम्मी और अपने पापा के साथ खुश नहीं होता। उठ गए उठ गए, तुम तो बस कहने भर की माँ हो, एक्चुअल में तो पाला तो नानी नहीं है उसको। और फिर Madam बताती हैं कि इसको एक्चुअली थोड़ा सा कफ कोल्ड हुआ है, पर इस बार नहीं आया था। वो क्या होता है ना, ठंडा बाहर ठंडा बाहर, क्योंकि तुम एसी तेज चलाकर गाड़ी में पूरे में घूम रहे थे और बाहर मौसम जो है वो गर्म है। अब जब मौसम बाहर गर्म है और तुम चिल्ड एसी में बच्चे को रखते हो, घर में भी तुम एसी को एवरी टाइम चला के चिल्ड करके रखते हो, बाहर की हवा उसको लगने नहीं देते, तो भाई ये तो फ़र्क आएगा ही ना बच्चे को। जब वो घर के इन्वायरमेंट से बाहर जाएगा और बाहर का क्लाइमेट जब उसको टच करेगा तो वो तो डेफिनेटली फ़र्क तो आएगा ही। या तो तुम उसको पहले से आदत डाल कर चलो, उसको बाहर की हवा दिखाओ, बालकोनी में ले जाओ, उसको बाहर घुमाने ले जाओ, पार्क में ले जाओ, इवन उसको स्ट्रॉलर में डाल के नीचे ही घुमाने के लिए ले जाओ, पर नहीं, तुम उसको फाइव बी एच के के जहान में ऐसे एयर प्योरीफायर लगा के ऐसे रखते हो जैसे बाहर की हवा तो उसे लगेगी ही नहीं। भाई पढ़ाई लिखाई भी उसकी घर में ही करा लेना फाइव बी एच के में, प्ले स्कूल भी फाइव बी एच के में करा लेना, कॉलेज भी फाइव बी एच के में करा लेना, घर पे ट्यूटर लगा के पढ़ा लेना, स्कूल मत भेजना उसको। और भाई ऐसे सिरिंज में दवाई कौन पिलाता है? ऐसे सिरिंज में दवाई उसको पिलाते हैं जिन मैंने देखा था नर्सरी में, जो फाइव मंथ टू सिक्स मंथ के बेबी हो जाते हैं ना, प्री मेच्योर बेबी डिलीवर हो जाते हैं और उनको नर्सरी में रखा जाता है, उनको जो है इस तरह की जो छोटी वाली सिरिंज होती है ना उससे दवाई दी जाती है। या तो उनके फूड पाइप जो लगा रहा होता है उनको उसके थ्रू उससे सिरिंज से डाला जाता है, या फिर सिरिंज से ही उनको दूध भी पिलाया जाता है और दवाई भी, क्योंकि बहुत ही कम क्वांटिटी में उनको मिल्क दिया जाता है। मुश्किल से फाइव टू टेन एम एल होगा वो, जिसको वो जो दवाई है उसको सिरिंज से दे रही है। एक साल के बच्चे को, पाँच छः महीने का जो बच्चा हो जाता है ना, जो पाँच छः महीने में ही पैदा हो जाता है, मैंने देखे थे, क्योंकि जब मेरा भतीजा आईसीयू में था, एनआईसीयू में था, तब मैं उसके पास वहाँ दो रात तीन रात रुकी थी। तो मैं रात में उसको फीड कराने के लिए जब जाती थी तो वो जो वहाँ से दूध बना कर देते थे तो मैं तो पाइप से ही डालती थी। तो वो कहते थे कि चम्मच से पाइप में डाल दो और उसको जब तक उसका चला ना जाए तब तक, क्योंकि उनके मुँह में नली लगी हुई होती थी और उसमें डाल देते थे। लेकिन जो बहुत छोटे बच्चे थे उनको सिरिंज में दूध देते थे वो नाप कर, तो वो सिरिंज से पिलाते थे। लेकिन इतने छोटे बच्चे को दवाई, देखो भाई एक तो होता है वो ड्रॉपर से दवाई दी जाती है, उसमें एम एल का हिसाब होता है, five M L, two M L, three M L, one M L, जितनी भी दवाई दी जाती है वो ड्रॉपर होता है, उसमें उसको ऊपर से प्रेस करो, फिल करो और भर दो। लेकिन वो भी पाँच छः महीने के बच्चे जो मतलब हो जाते हैं और नॉर्मल बच्चे होते हैं ना, उनको दिया जाता है। उसके बाद धीरे धीरे जैसे बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो उसको जो ना स्पून से दवाई दी जाती है। हमने तो भाई अपने बच्चों को स्पून से दी और अभी भी भतीजा भतीजी हैं, भांजे हैं, सबको स्पून से दी जाती है। लेकिन इस उम्र में जब बारह साल का हो गया है उसके बावजूद भी उसको सिरिंज से थोड़ी थोड़ी करके थोड़ी थोड़ी करके दी जा रही है। ये मुझे समझ से नहीं आया। पता नहीं डॉक्टर भी स्पून यूज़ करने के लिए क्यों नहीं कहते। स्पून से उसको आदत, खाना जब वो खाता है तो डेफिनेटली स्पून से उसको खाना तो आता ही है, लेकिन दवाई उसको सिरिंज से दे रही है। और फिर देखो कितनी अनहाइजीनिक है, उसी सिरिंज को बार बार उसके मुंह में दवाई खिलाने के लिए डाल रही हैं, उसी सिरिंज को बार बार उसका जो वो पियानो होता था ना, पियानो पे ठक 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 बजा रही हैं। उस पियानो को न जाने कितने लोग छूते होंगे, हाथ बार बार धोते नहीं होंगे। तो ये क्या तरीका हुआ कि मतलब जितना डॉक्टर हाइजीन को यूज़ करने के लिए बोलता है, दवाई के मामले में ही कहते हैं कि दवाई को साबुन से हाथ धो के अच्छे से स्टरलाइज करके उसके बाद से आपको जो है बच्चों को दवाई देनी चाहिए या बड़ों को भी दवाई देनी चाहिए। और बहुत ही हाइजीन का ख्याल रखा जाता है, ख़ास करके छोटे बच्चों के साथ। और ये जो कफ कोल्ड हो रहा है ना, ये एक तरीके का फ्लू है, मुझे भी हो रहा है और इवन हमारे यहाँ पे ना सबको हो रहा है, मेरे बेटे को हो रहा है, बेटी को हो रहा है, वहाँ पे मेरे पापा के यहाँ पे मैं गई थी तो वहाँ पे मेरे भाई को हो रहा है, भांजी भांजों को छोटे छोटे को हो रहा है, तो एक तरीके से ना सब जगह सुनने में आ रहा है। तो जब ये फैलता है ना तो ये ऐसे ही फैलता है, तो इसमें तो और भी ख़ास तौर से हाइजीन का ख्याल रखा जाता है। Madam है उसी सिरिंज से तो दवाई पिला रही है और उसी सिरिंज को उसके पियानो पे टप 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 करके बजा रही है। हद है भाई, अपने बच्चे का तो कम से कम ख्याल रखो, उसकी, उसके तो हाइजीन को मेंटेन रखो। सिरिंज थी, उस सिरिंज में मुश्किल से कोई ten M L to fifteen M L उन्होंने भरा हुआ होगा और वो दवाई पिलाने में मम्मी और बेटी की दोनों की नाक को चने चबा दिए बेचारे छोटे से बच्चे ने। मतलब उतनी देर में वो ten to fifteen M L दवाई नहीं पिला पाई है उस बच्चे को। ये दोनों कम पड़ रही हैं तो बेचारी जो उनकी हेल्पर है ना वो भी आ गई है हेल्प करने के लिए, वो भी एक साइड से उसको जो है ना चेयर करने की कोशिश कर रही है। और भाई जून का महीना लग गया हो और Madam जून के महीने का राग ना गाएं, पॉसिबल ही नहीं है। वैसे गाना चाहिए जून का महीना, क्योंकि मेरा भी बर्थडे जून में ही आता है और टेन जून को अभी दो दिन पहले मैंने अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया है, तो you can wish me. Joke का पार्ट। चलिए Madam की बात पे आ जाते हैं कि Madam नहीं, जोक नहीं है एक्चुअली, सचमुच में टेन जून को मेरा बर्थडे होता है। अब भाई जून लग जाए और Madam राग ना गाए, ना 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 ना, आप तो दो दो सेलिब्रेशन हो गए हैं, पहले एक दिन जनाब का, फिर अगले दिन बेटे का। और पहले तो जनाब के लिए ही वो इतनी ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाती थी कि मुझे ये करना वो करना। ओवर कॉन्फिडेंट शब्द नहीं बोले जाएंगे उसको, ओवर क्या बोलेंगे, ज़्यादा ही ओवर कर देती हैं, चलो ये बोल सकते हैं। और भाई ये करना और मुझे जो है काउंटडाउन करना है, अब क्योंकि दस तारीख लग गई है और दस तारीख से दस दिन का काउंटडाउन हो गया है, तो ये दस तारीख का शूट हुआ हुआ है, अब इनको काउंटडाउन करना है, देखते हैं मैं कितना फ्री हो सकती हूँ, मैं क्या कर सकती हूँ, मेरे को कितना टाइम निकल सकता है। तो अब जो अगला व्लॉग आएगा ना देखने के लिए, तो थोड़े जल्दी जल्दी व्लॉग आ जाएंगे, क्योंकि काउंटडाउन तो दिखाना है ना, इतने दिन रह गए, नौ दिन रह गए, अब आठ दिन रह गए, अब सात दिन रह गए। अब वो दिन दिखाने के लिए दिन में अपलोड भी तो करना पड़ेगा और उसको शूट भी करना पड़ेगा। देखने वाली बात यह है कि क्या Madam अभी भी इतना ही ओवर कर कर दिखाती हैं या थोड़ी सी न्यू मदर का जो अभी भी ये राग गाती रहती हैं या फिर रोना रोती रहती हैं, न्यू मदर हूँ तो व्लॉग नहीं बनाना पड़, बन नहीं पा रहा, न्यू मदर हूँ तो टाइम नहीं मिल पा रहा, न्यू मदर हूँ तो ये करना पॉसिबल नहीं है, न्यू मदर हूँ तो मैं कैमरा नहीं उठा सकती, या ये एक्सक्यूजेज देंगी। वो तो वक्त आएगा तो ही पता चलेगा। और काउंटडाउन जो है सिर्फ जनाब के लिए, बेटे के लिए काउंटडाउन कुछ नहीं है। भाई बेटे का भी तो बर्थडे है, भूल गए क्या आप, या बड़े बच्चे में ही इतना बिजी हो गए हैं कि छोटे बच्चे को भूल गई हैं। और जनाब गए हैं जिम, तो मैं देखती हूँ कि मुझे टाइम मिलता है तो मैं उनके लिए क्या करती हूँ। लेकिन आज मुझे इसके लिए जैम और लड्डू बनाने हैं, क्योंकि मैं इतनी फ्री हूँ कि मैं दो दो रेसिपी बच्चे के लिए बना दूँगी।
लेकिन मैं वो कुछ नहीं करूँगी और ना ही मैं कुछ करके दिखाऊँगी, ठीक है ना। तो भाई जैम और लड्डू बन जाते हैं, और वो भी क्या सुपर बोरिंग तरीके से भाई साहब, उसमें मैं क्या ही बताऊँ, देखने के लिए कुछ था ही नहीं। एप्पल उबाला, खजूर काटा, पानी में उबाला, उसका पेस्ट बनाया, मिक्स कर दिया और इनका जैम बन गया। और हाँ, सिनेमन पाउडर भी थोड़ा सा छिड़क दिया और जैम रेडी हो गया है। अब भाई ये खिलाती होंगी, अब दिखा तो अभी नहीं है, पर ये कहती हैं कि मैं खिलाती हूँ और वो बहुत ही शौक से पैनकेक के साथ खाता है। भाई खाता होगा, अगर बोल रही है तो खाता ही होगा, क्योंकि ये दिखाती तो है नहीं, व्लॉग अपलोड करती नहीं है। अब तो जो भी कहेंगी उस पर यकीन करना ही पड़ेगा। और फिर बना दिए लड्डू, सारे ड्राई फ्रूट्स को देसी घी में थोड़े से रोस्ट कर लिए और फिर उसके बाद उनको ग्राइंड कर लिया है, थोड़ा सा आटा भून लिया है और फिर वापस से वही किया है, खजूर का थोड़ा सा पेस्ट बनाया, उसको मिक्स कर दिया है और लड्डू बना दिए हैं। और वो भी इसलिए बना दिए कि जब बच्चे को भूख लगे और घर से बाहर हो तो बच्चा वो खा सके। तो भाई बड़ी ही मेहनत करी, बड़ी शिद्दत के साथ जो है अपने बच्चे को Madam पाल रही हैं। लेकिन एक बच्चे के साथ ऐसा और एक बच्चे के साथ वैसा थोड़ा अजीब लगता है, सोचकर भी ये लगता है कि ये वही माँ है क्या, रियली में ये माँ है या क्या ही कहें भाई। आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस बारे में बात कर रही हूँ। ये था Madam का रेसिपी वाला चैनल <laughs> जिस पर उन्होंने दो तरह की रेसिपी बना के अपलोड करी है, क्योंकि Madam सिर्फ यही कर सकती है। और अब आने वाले व्लॉग में हमें ये दिखाई देगा कि बर्थडे की जो तैयारी चल रही है, काउंटडाउन चल रहा है। अगर Madam अपने आलस को छोड़ के व्लॉग बना पाई और अपलोड कर पाई तो ही देखने के लिए मिलेगा। चलिए वो तो वक्त आएगा तब देखेंगे। I hope आपको video पसंद आई। video पसंद आई हो तो लाइक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा और हाँ बेल आइकन हिट कर लीजिएगा, जिससे कि जब मैं video अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशंस मिल जाए। और आपकी क्या ओपिनियन है प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और मुझे बताइएगा कोई मैंने पॉइंट ऑफ व्यू मिस कर दिया है या आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट video में। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।